हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट को कैसे रिमूव करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में अकाउंट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे राइट साइड में दिखेंगे तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा your information, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा अकाउंट सेटिंग, इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट, इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा sign in with local account, यानी आप माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट को रिमूव करके साइन इन यानी लोकल अकाउंट में आप साइन इन करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड के लिए मांगेगा तो जो भी आपका माइक्रोसॉफ्ट का पासवर्ड है वो पासवर्ड यहाँ पे आपको डाल देना है। इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यदि आप यूजर नेम रखना चाहते हो तो यहीं रख सकते हैं, कुछ और रखना है तो कुछ और रख सकते हैं। जो भी आपको यूजर नेम रखना है वो यूजर नेम आप यहाँ पे रख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड रखना है तो पासवर्ड रख सकते हैं, नहीं रखना है तो नहीं, ऐसे ही ब्लैंक छोड़ दीजिएगा। हिंट में आप कुछ डालना चाहते हैं तो यहाँ से आप डाल सकते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे साइन आउट एंड फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये साइन आउट हो जाएगा। साइन आउट होने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ से साइन इन कर लेना है। साइन इन करने के बाद माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट यहाँ से रिमूव हो जाएगा। आपको मैं यहाँ से दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे जाने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा लोकल अकाउंट, यानी तो आप अकाउंट के ऊपर क्लिक करके भी यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे अभी लोकल अकाउंट आ रहा है, यानी इसके अंदर माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट रिमूव हो चुका है। तो इस तरह से आप माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट को रिमूव कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.